हेलो दोस्तों नमस्कार मैं ओमिर सिंग आप से भी का स्वागत करता हूँ अगर आप रेलवे गुरुब डिये की तैयारी करते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंप्रोडन्ट होने वाला है आज हमारी सीरीज का 12 मा दिन है और 12 में दिन हमें क्या-क्या पढ़ना ह ये सारी बात हैं इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे देखिए वीडियो देखने से पहले अगर अवी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे क्या होगा कि मैं कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो उसका को आज भी पढ़ेंगे आज 3 दिना क्ष्टम कर देंगे जाने कि कुछ अज इतना पढ़ना है that कि कल खतम हो जाए तो कल हम परसेंटेज को खतम कर लेंगे और जो टेविल कि आप रिविजन तक करनी है जाने कि दो से तीस तक आपको टेविल याद करनी है पहाड़े यहां वैसे दो से पच्चीस तक भी आपको अच्छे से जाद हुए नहीं होंगे मुझे लगता है कि मैं कुछ ज्यादा काम दे रहा हूं आपके लिए लेकिन कुछ दिन मेहनत कर लो आपकी जिंदि आज दिन में करवा रहा हूं तो आज तीस तक अगर आप तीस तक टेविल याद हो याद बहुत बढ़िया है अगर तीस तक नहीं याद होती है तो तुम पच्चीस तक भी टेविल याद कर सकते हो पच्चीस तक भी बहुत है पच्चीस तक आज टेविल द्वारा याद क करनी है अब चलते हैं रीजिनिंग पर देखिए रीजिनिंग में कंक्लूइन एंड डिशन मेकिंग की कुश्चन आते हैं बहुत ही इंपोड़न्ट टॉपिक है बैसे रेलवे में आ सकता है लेकिन नेड़न रेलवे जिस तरह से इसमें दे रह्खा है इसमें दे रखा हा कि अगर आपसन को सर्थ क्या क्या दे रखे हैं छात्र को दाखला देना चाहिए या नहीं देना चाहिए या मामला कहा भी जाना चाहिए इस तरह होते हैं, जैसे कि यह समझो कि आप किसी इंटरू की जगे निकलिए और हम आगे हैं 12 वेल्थ मांगे हैं, अगर 12 ना हो तो आपके पास हाई स्कूल प् संस्क्राइब में होते हैं next चलते हैं GS में Curtis में पनरी का आजपर नम्र 10 पढ़ना है गुर्त्वा पलबना है आपको ग्रेविटे स आज आपको चेपटर पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है इसके बाद में आ जाते हैं जीके में आज आपको जो पढ़ना है वो भारत का सम्मिनार पढ़ना है क्योंकि ये इतना है कि आज आप इसी को कर पाऊए राज की कारपाल का राजपाल मुखमंत्री और मंत्री परस्द इसमें आपको इतनी सारी चीज़ां पढ़नी पढ़ती है तो राजपाल के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए मुखमंत्री के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए और मंत्री परसत के बारे में आनकारी उरिंग जीए यानिके नियुक्ति कौन करता है ये कैसे बनते हैं इनका कार्रकाल क्या होता है बेतन क्या होता है इनका कार्र क्या होते है ये सारी बाते हैं इनके बारे में आपको मालू होने चाहिए तो इस तरह से आज का टॉपिक आपको पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है तो आप अगर अच्छे से कवर नहीं कर पा रहे हो तो मुझे बता दे रहा मैं थोड़ा कम कर दूँगा से लिवस जित्रा मैं दे रहा हूं उससे कम दूँगा फिर जिससे कि आप अच्छे से कर प है अगर वीडियो पसंद आई हो अच्छी लेगी हो तो वीडियो को जादे से जादा सेयर करें थैंक्यू धन्दबाद